इस वीडियो में आप जानने वाले हैं कि आधार कार्ड में एड्रेस ऑनलाइन कैसे चेंज किया जाता है। अगर आप चेंज या अपडेट कराना चाहते हैं आप अपने आधार कार्ड में एड्रेस, वो भी ऑनलाइन, तो इस वीडियो को आप देख सकते हैं। इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी मिलने वाला है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, तो डायरेक्ट आप इस ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाएंगे और आप यहाँ पे देख सकते हैं एक लॉगिन का बटन है, तो यहाँ पे आप क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे आप अपना आधार नंबर इंटर करेंगे। इसके बाद ये जो आप कैप्चा देख रहे हैं, ये कैप्चा इस बॉक्स में आपको इंटर कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके आधार नंबर पे ओटीपी आएगा, ओटीपी आपको यहाँ पे इंटर कर देना है। इसके बाद आपको लॉगिन वाले बटन पे क्लिक कर देना है। लॉगिन बटन पे क्लिक करने के बाद आप इस पेज पे पहुंच जाएंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं डाउनलोड आधार है, उसके बाद ऑर्डर आधार पीवीसी कार्ड है, उसके बाद ऑनलाइन अपडेट सर्विस है, तो यहाँ पे आप क्लिक कर देंगे। और क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं अपडेट आधार ऑनलाइन, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। तो आपके सामने में कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इस पेज को ऊपर करेंगे और ऊपर करने के बाद यहाँ पे देखिए प्रोसीड टू अपडेट आधार, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। ऐसा करने के बाद यहाँ पे देखिए नाम, date of birth, gender, address, तो आपको अगर एड्रेस चेंज करना है आधार कार्ड में तो यहाँ पे आप क्लिक कर देंगे। ऐसा करने के बाद यहाँ पे प्रोसीड टू अपडेट आधार पे क्लिक कर देंगे। जो आपका वर्तमान में एड्रेस है हिंदी और इंग्लिश में दोनों में दिखाया जाएगा। इसके बाद इस पेज को थोड़ा सा आप ऊपर करेंगे। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं केयर ऑफ, तो केयर ऑफ में आप अपना फादर का नाम इंटर करेंगे। अगर आप एक महिला हैं, आपका शादी हो चुका है, तो आप अपना पति का नाम यहाँ पे इंटर करेंगे। उसके बाद ऑटोमेटिक यहाँ पे हिंदी में कन्वर्ट हो जाएगा। इसके बाद जो भी इंग्लिश में नाम लिखेंगे, अगर ऑटोमेटिक हिंदी में सही सही ट्रांसलेट नहीं होता है तो आप गूगल ट्रांसलेट का सहायता ले सकते हैं। इसके बाद हाउस, बिल्डिंग, अपार्टमेंट, अगर आपके पास हाउस नंबर है तो यहाँ पे आप इंटर कर देंगे। तो चलिए हम यहाँ पे इंटर कर देते हैं। इसके बाद स्ट्रेट रोड लेन का नाम, तो वो यहाँ पे इंटर करेंगे। आप चाहे तो इसको छोड़ भी सकते हैं।
इसके बाद एरिया, लोकेलिटी, सेक्टर का आप यहाँ पे नाम दे देंगे। जैसे ही आप इंग्लिश में नाम टाइप करेंगे ऑटोमेटिक हिंदी में आ जाएगा।
इसके बाद यहाँ पे आप क्या करेंगे, लैंडमार्क इंटर करेंगे। अगर आपके घर के आसपास में कोई स्कूल या कॉलेज है तो ये आप यहाँ पे देख सकते हैं, कोई आप अपना पिन कोड इंटर कर देंगे। उसके बाद स्टेट ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाएंगे, आपका डिस्ट्रिक्ट भी यहाँ पे आ जाएंगे और ज़िला का नाम भी सही से आ जाएगा। अगर सही से नाम नहीं आता है तो गूगल ट्रांसलेट की सहायता से आप इसे ठीक कर सकते हैं। तो हैं विलेज या टाउन सिटी का नाम, तो यहाँ पे अपना विलेज का नाम यहाँ पे इंटर कर देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको दिखाया जाएगा कि इनमें से आपका कौन सा विलेज है, तो यहाँ पे हम सेलेक्ट कर देते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका विलेज भी आ गया और पोस्ट ऑफिस भी आ गया। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं डाक बंगला भी आपका आ गया। यहाँ पे आपको एक सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप मैनुअली भी कर सकते हैं, डिजी लॉकर से भी कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे मैनुअली करते हैं। तो यहाँ पे सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट पे हम क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं ड्राइविंग लाइसेंस दे सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी बिल आप यहाँ पे दे सकते हैं। इसके बाद आप वोटर आईडी कार्ड भी दे सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी बिल यहाँ पे इंटर कर देते हैं, क्योंकि हम यही देने वाले हैं। उसके बाद ओके वाले बटन पे क्लिक कर देंगे और ऐसा करने के बाद इस पेज को थोड़ा सा आप ऊपर करेंगे। उसके बाद view details and upload documents, तो यहाँ पे आप क्लिक कर देंगे। उसके बाद कंटिन्यू टू अपलोड पे आप क्लिक कर देंगे और जो भी आपके फाइल में होंगे उस फाइल को आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं हम यहाँ पे सबमिट कर दिया है। इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देंगे। ऐसा करने के बाद आपके सामने में कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो भी आपने एड्रेस अपडेट किया है सारा कुछ यहाँ पे आपका आ जाएगा, जिससे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। एडिट अपडेट एड्रेस पे आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं ये दोनों टर्म एंड कंडीशन यहाँ पे एक्सेप्ट करेंगे, ये भी आप एक्सेप्ट कर देंगे। इसके बाद नेक्स्ट बटन वाले पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे इस वाले बॉक्स पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे मेक पेमेंट पे क्लिक कर देना है, क्योंकि पचास रुपया का आपको पेमेंट करना है। यहाँ पे देख सकते हैं आपका जो है पेमेंट गेटवे वाला पेज पे रीडायरेक्ट यहाँ पे हो जाएगा। तो यहाँ पे कार्ड से भी कर सकते हैं, वॉलेट से भी कर सकते हैं, नेट बैंकिंग से भी आप कर सकते हैं, यूपीआई से भी कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे नेट बैंकिंग सेलेक्ट कर देते हैं। यहाँ पे बैंक को हम सेलेक्ट कर लिए, उसके बाद प्रोसीड वाले ऑप्शन पे हम क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड और लॉगिन वाले बटन पे क्लिक करके हम इसे पेमेंट कर देते हैं।
जब आपका पेमेंट पचास रुपये सक्सेसफुल हो जाएगा, उसके बाद आपको एक्नॉलेजमेंट डाउनलोड करना पड़ेगा। तो इस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद सारा पेमेंट इन्फॉर्मेशन आपका इसी में रहेगा। तो पीडीएफ पे क्लिक करके इसे आप ओपन कर सकते हैं।
से आप इसी पेज पे आ जाएंगे लॉगिन करके आधार सर्विस वाले ऑप्शन पे। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं डाउनलोड आधार है और इसके ऊपर में देखिए एक प्रोफाइल का ऑप्शन बना हुआ है, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो यहीं से आप अपना आधार कार्ड में भी सारा कुछ देख सकते हैं कि आपका आधार कार्ड में अपडेट हुआ है या नहीं हुआ है। तो यहाँ पे फिलिप आधार कार्ड पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके पीछे के साइड एड्रेस दिखाया जाएगा। तो इस तरह से आप यहाँ पे एड्रेस अपडेट कर सकते हैं आधार कार्ड में। आधार कार्ड में एड्रेस अपडेट होने में एक हफ्ते का वक्त लग सकता है। तो इस तरह से आप यहाँ पे आके चेक भी कर सकते हैं। तो इस तरह से आप अपना आधार कार्ड में एड्रेस को बदल सकते हैं, अपडेट करा सकते हैं और चेंज भी करा सकते हैं। इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी आपके मन में सवाल या सुझाव है तो नीचे आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।